नमस्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत शुगते दोसों केशे हैं आप शुबी उमिद करते हैं कि माता राने के शुरवाशी भगवान भोले नात के शुरवाशी और अपने शुद्येव के शुरवाशी आप बहुत अच्छी होंगे जिया दोसों दोसों हम आप शुबी को बता दी कि आज की इस वीडियो में हम आप के आने वाले एक अच्छे पल्षी अवगत कराने वाले हैं जिहां दोसों जिनें शुन कर आप भी कहेंगे कि धन्य हो माता लक्ष्मी, धन्य हो भोलेनात और धन्य हो हमारे इस्ठदीव जिनों ने हमें इतने अच्छे मूखे दी जिहां दोसों हम आप शुबी को बता दी कि जो खुशकबरी अब आप शुबी की जुनकाल में आपको प्राप्त होने वाले हैं दोस्तों वाख़ी में यह आपके लिए कल्पनाओं में बेहने की बात होगी। आप यकीन तो नहीं करेंगे। लेकिन दोस्तों अब बातों को ध्यांच से सुनेंगे, तो दोस्तों सच्छाई इसमें इसी है कि शुनकर आपको यकीन दिल से होगा। जियां दोस्तों शाथी वीडियो में हम कुछ ऐसे ज्ञान की बातें बताएंगे जो कि दोस्तों आपके जीवन के लिए आपके आने वाले भाईश के लिए बहुत एदा महत पुरूंगे हर एक मुर्श्किल प्रस्तितियों में यहां ज्ञान की बाद आपका शाथ देगा त इन इसे भी आप आउगत कराने वाले हैं तो दोस्तों प्कूल मिलाकर करें तो आज यह वीडियो गरह गोचर परनिवीत आप शुवी की जीवन से लिए बहुत यदा लाप प्रद हों की इन्हें अंत तक देखना आपका दाईत होगा जया दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं पहले दोस्तों शवर परतन जो भी माता लक्षमी के शच्चे भगते हैं जो भगवान भुलिनात के शच्चे भगते हैं ने मानते हैं दोस्तों कमेंड में जय माता दी जय भुलिनात जरूर लिखेगा तो आपको इनके किरपा प्राप्त होगी जिनुकाल में आप की जानकारी के बता दी कि गरहों की बदलती चाल में जब भी इश्वर का शुरुबाद आता है तो दोसों उनके भक्त को यथा शंबव लाब की प्राप्ते आउश होती है जिया दोसों बातों को बहुत ज़्यदा गौर्श सुने दोसों यह आपके जोन के सबसे अच्छे प लेना वहां उनके कर्म शेह करते हैं तो दोस्तों दर्ती पर आपको बड़े इंसाने होंगे और आप च्छोटे होंगे जिए दोसों बहुत तर्केशे आपको काम करें बताने वाले ही जो आपको शावधनिया विश्यूश बताने वाले हैं इन्हें आप़ोधा गौर्ष जुने दोसों क्यों भगवान भुलनात और मालक्षमी का जो परम शुभयोग है यह में निर्मित हो चुका है जो कि आपकी कुंडली के लिए आपके राश्य के लिए भागय बदलने के कारग मानने जाते हैं तो दोसों इनमें आपको कौन से विश्य शावधिया रखने जो भगवान शुरी किष्ण कहते हैं कि जो भक्त के हम अच्छे दिन लाते हैं तो दोसों उनकी हम प्रेक्षा भेवश लेते हैं जो दोसों अगर आपके लिए सामसे सुब समय है तो दोसों इनमें आपको कुछ विश्य बातों का जरूर ही ध्यान रखना होगा जो कि दोस सबी बातें आप ध्यान सुनिएगा तो दोसों बात करते हैं शुरुवात करते हैं जीवन की एक सबसे बड़ा सच की बारे में जे दोसों हम आप शुब को बता दें कि भगवान शुरी किष्ण कहते हैं एगर भूल से भी कभी आपको गर्व होजाए कि मेरे बिना तो यहा योनियों में एकी इंसान पर श्रकमाता है अनकोई जीव कभी भूखा नहीं मरा और इंशान का जो पेठे कभी नहीं भरा जिया दोस्तों यह बातों में अगर आपको शचाई लगी हो बगवान शुरी किष्ण का ग्यान अगर आपको पशन दाया हो तो दोस्तों वीडियो की कुंडले में आप शुबी की जुनकाल में आपके घर के मखौल में पार्यूजन में श्वास करियर में पर्तेग शित्र में कौन-कौन से सुधार होंगी कौन-कौन से विशेश बातों का आपको ध्यान रखना होगा शबी बात करेंगे तो दोस्तों वीडियो को अंध त पूरा करने के लिए तयार रहेंगे वह दोस्तों इन दुनों में अगर आपकी नेगेटिव के लिएकर बात करें तो शमय वह फिर परिस्तिती को देखते हुए आपको कार्य करना चाहिए अपने घर परिवार के सदस्यों पर पूर्ण विश्वास करते हुए आपको यश् इस्षा सकती और आत्मबल्द से पस्तिती पर विजय पाने का शमय होगा दोस्तों जो इस्तितियां आपके लिए अभी विप्रित लग रही है उनमें आप अपने लिए शकार्तमग जो है फल ढूंड पाएंगे लेकिन कुछ शमस्याएं हैं जिनको हैंडल करने में सक्चम नहीं रहत पाएंगे तो अपनी कोशिसों को थोड़ा और तेज करें और रशनादमकता दिखाने का यह अवसर होगा वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी करेर को लेकर बात करें तो यह जो समय है आपके प्रयाशों की सारना होगी आप यह समय अधिक प्रयास करें और बॉस आपकी कारियों की शारना करेंगे पॉस आपकी काम को देखेंगे और उनसे संतुज भी यह में रहेंगे दोस्तों यह जो समय है कार शेतर के लिए बहुत ही उत्तम रहेगा इस दोरन आप मल लगा कर अपने कारियों को पूरा करेंगे आप सही उजनाय बनाएंगे औ आगे अपना कदम बढ़ाएंगे उनमें सफल भी आप यसमें हो सकते हैं के वल आप यसमें पर्यास जारी रखें वह दूस्तों इन दुरों में आपके लव लाइब को लेकर बात करें तो आपकी प्यार की रिष्टे में एक जादुए ऐसास चाह रहा है इसकी खुब सुरु की प्रवचन सुनने के योग बन रहे हैं या फिर कोई अध्यात्मी के आप पुस्तक यसमें पर्द सकते हैं दोस्तों यह समय है अनामश्य रूप से किसी पर आप अधिकार जमने का प्रयास बिल्कुल ना करें इससे जो आपकी रिष्टे पर इनका असरपड़ सकता है और समस्य भी उत्पन होशकती है दोस्तों यह में आपका जो है भागिशाली रंग रहेगा आश्मानी और भागिशाली अंक रहेगा नौश वह दूस्तों यह स्मय आपकी श्रीजनात्मक्ता की खूब परशन साहोगी और आपको परतिष्ठा भी मिलेगा आप अपने श्रेष प्रत्रल द्वारा काम करेंगे प्रब्टु आपका जो मूड है यसमें बारंबार परवित्तित होता रहेगा परिणाम सवरो गुस्य के कारण आपकी पूर्मता के द्वार पर पहुंचता हुआ काम विगड़ सक्था यहां दूस्तों काम को काम पर आप पहुंचते पो ड रखने की शलाह देते हैं वह दूस्तों यश्मी आपकी धन को लेकर बात करें तो आप भागे पर निर्भर होंगे क्योंकि अन्य लोग आपके कारियों को पूरा करने के लिए जो है प्रयाशों को पहचान नहीं पाएंगे गिनेजी कहते हैं कि भागे पर भरुषा नहीं करे क्योंकि कर्म आपके भागी को प्रभाशित करता है अपने उपर भरुषा रखने से आप निश्चित रूप से लंबे श्मित तक सकात्मक परिणाम प्राप्त करेंगे गिनेजी प्रेरित करते हुए कहते हैं वह दूस्तों यश्मी आपकी पारिवरिक जीवन की बात करें तो अपने प्यार को व्यक्त करने के ख्याल से ही आपका दिल तेजी से धड़क नहीं लगेगा आप उसे अपनों तोफा दोवरा गदगद कर सकते हैं दूस्तों यह श्मे आप पहले अपने पीर की चाहतों को जाने यदि आप उसके साथ एक जो है दिर्ग कालिक परतिबत साथे चाहते हैं तो दोस्तों यह शोश्मे है आप अपने जया साथी का पसंद या फिरणाzahl करें गिनेश यह सा चेहते हैं वह दूस्तों या सष्मिया आपकी आर्थी हिस्तिति को लेकर बात करें तो भागि आपकर वितिमामलों पर भाही शालि रहीगा खर्चों की प्रत के जरिये वांशित परिणा भी प्राप्त करने के लिए तत पर रहेंगे भागे की देवी आप पर महरमान हैं दोस्तों आपका मूड एक उंचा जो है श्विंग लेगा और स्वास्त यसमें ठीक रहेगा वह दोस्तों यसमें अधिकारिक और मन भालाने वाली मरंजक यात्रा हैं आपके लिए शुकत और उप्योगी शावित होंगी दोस्तों इन दिनों में आप सकार्पम रूप आपके लिए आपकी आसपास के लोगों को प्रवाइद करेगा यसमें बोलते समय और वित्ति लेंदेन करते समय आप साधनी बढ़ते हैं यह इसकी जरुरत होगी दोस यसमें साफ गोई से अपने मन की बात कहने से आप नो घबराएं वह दोस्तों यह दिन आपकी जिवन में वसंद काल की तरह है रोमाने वह प्यार्ष भरा रहेगा तो जहां सिर्फ आप और आपका जुण साती का साथ होगा यह दुस्तों यह समय है आप पीले चावल बनाक नing Hadar गरिबों को बाटने से आपकी इसमे आर्थिक स्तित्य है और पहले स्में आपकी आर्थिक्ति जो थी उन से आप शुट्करा पाना चाहते हैं तो दोस्तों इन उपायों को आप जरू करें फिल है चावल बना कर जो है गरिबों में बाठें दोस्तों याश में आपको कौन से हुपाय को करना चाहिए दोस्तों याश में शंकश में स्टेस्ट से पचने के लिए राहू और कितव ही जम्हेदार होते हैं दो रंगीं कंबल को अक्ञेस बार खुद पर शेवार कर उसे मंदिर में या फिर गरीब को दान कर दें इसे दोस्तों कई तरह के फायदे होंगे और या उपाय आपके लिए भागशाले होंगे शंकार समस्या हों और आर्थिक दंग्यों से इनसे आपको छुटकारा मिलेगी तो दोस्तों इन्हें आप से रूग अपनाए या आपके लिए भागशाले होंगे शाधी दोस्तों और ये दिख जान करें के लिए शेनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को अधिक से दिख लाइक करें शेयर करें